यहां सुबा हो चुकी है मीमी की मम्मी और मीमी की पापा सो रहे हैं और बेला बहा जा चुकी है उसको कुछ काम था और यह रही हमारी प्यारी मीमी जो की सो रही अभी और यह रही एना और यह रहा हमारा प्यारा किचन चलिए देखते हैं आगे की स्टोरी में क्या होने वाल चलो मैं उनकी कमले में जाके देखती हूँ चलो मैं देखती हूँ मम्मी क्या कर लई है अभी तक उठी नहीं यहां मीमी की मम्मी की तरबत खराब है और मीमी उन्हें उठा रहे आई है ममा आपकी तरबत कराब है क्या हो गया ममा आपको हाँ मेरी प्यारी बच्ची मेरी थोड़ी तव्यत खराब है इतना सुनके वहाँ से मीमी चली जाती है और जाके एना को जगाती है यहाँ मीमी एना को बता रही है किसकी मम्मी की तव्यत खराब है एना डी मम्मी की तव्यत खराब है और मम्मी को कुछ खाने को चाहिए क्या आपको शूप बनाना आता है हाँ मुझे सूप बनाने तो नहीं आता मीमी हाँ मुझे सूप बनाने तो नहीं आता मीमी हम यूटूब से देखके एक रेसिपे निकालते हैं और उससे हम बनाते हैं एक मम्मी के लिए सूप, क्या बेला दिदी नहीं है मीमी? नहीं, बेला दिदी नहीं है, बेला दिदी तु बाहर गई है अपने दोस्तों के साथ, ठीक है चलो हम बनाते हैं सूप यहाँ एना और मीमी मिलके सूप बनाने लगते हैं मीमी क्या तुम मेरी हेल्प करोगी हाँ एनाडी मैं आपकी हेल्प करूँगी लेकिन तुम क्या करोगी मेरी हेल्प मुझे सोचने दो हाँ तुम मुझे सबजिया लाके दे देना मैं सबजिया कट करूँगी तुम नहीं करना ये छोटे बच्चों का काम नहीं होता है ठीक है एनदी जैशा आप बोलिए मीमी क्या तुम मुझे टेमाटर पास करोगी ये लहा टेमाटर और हमें चाहिए गाजल है ना एनदी हाँ हाँ मीमी हमें चाहिए गाजल मैं उठा लेती हूँ गाजल ये लाहा गाजर इसे हम कट कर लेते हैं मीमी अब क्या करना है जीटी हम डाल देंगे इस परतन में चालो अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा पानी नमक और थोड़ी धन्या की पती मीमी क्या तुम मुझे दोगी ये लाहा पानी है एनादी हाँ अब इसमें तुम ठोला सा कल के डाल दो ये मैंने डाल दिया पानी एनादी क्या ये बन गया है नहीं मीमी अभी इसे थोड़ा टाइम लगेगा अब हमें थोड़ा इसे चलाना है और ये बन जाएगा थोड़ी देन में और हमें इसे ले जाके ममी को दे देंगी ममी बहुत खुश होगी हाँ एनादी ममी अभी तक नहीं उठी लगता है उनकी तेवे ठीक नहीं मैं देख के आती हूँ जब तक आप शूप बना लो ठीक है मिमी तुम जाके देख के और ममा क्या कर दई है ला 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 शूप तयार होने वाला है सूप तयार हो गया ममी खा की ठीक हो जाएंगी ये सूप चलो लगता है सूप रेडी हो गया है सूप तो बहुत करम है मीमी ने ले जाए पाएगी मैं ले जाती हूँ सूप ममी के लिए यह लेजी ममी आपके लिए सूप गर्म गर्म सूप जिसे आप पी के पिलकुल ठीक हो जाएंगी अरे वाव एना तुमने इतना अच्छा सूप बनाया है क्या जी क्या बोलते हो हमारे बच्चे कितने समझदार हैं है ना बहुत समझदार तुम्हारा बहुत शुक्रिया मीमी और एना तुम्हारा भी इसे आप हमारा ख्याल रखती है जब हम बिमार होते हैं वैसे भी मैंने और मीमी ने भी आपका ख्याल रखा हमें अपने मम्मी पापा का भी ऐसे ही ख्याल रखना चाहिए है न मो ऐसे ही है न हाँ बिल्कुल है न हमें अपने मम्मी पापा और बच्चों का बहुत ख्याल रखना चाहिए मेरी प्यारी बेटी